Hello to everyone, I welcome you all on abhipedia Defence YouTube channel and uh, मैं आपसे एक चीज़ शेयर करना चाहता हूँ आपके बेनिफिट के लिए ही है कि uh, जैसा आप सभी को पता ही है कि ongoing CAPF AC paper two का हमारा लाइव कोर्स चल रहा है और उस लाइव कोर्स के अंदर मैंने लास्ट वीक क्या इंट्रोड्यूस किया, एक, uh, एक नया एक्सपेरिमेंट किया जिसमें मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिला और वही चीज़ जो है मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। देखो, ऐसा रहता है कि हमारा जो कोर्स है, जिस कोर्स के अंदर हम लोग ऑब्वियसली uh, क्या करते हैं, हम लोग छः दिन classes देते हैं, सिक्स डेज classes होती है, सिक्स डेज classes होती है और सातवें दिन आपका टेस्ट होता है, ठीक है। सेवेंथ डे मतलब संडे को आपका एक टेस्ट हम लोग कंडक्ट करते हैं, राइट। चलो, सो सातवें दिन जो है टेस्ट आपको देना पड़ता है, राइट। मैंने क्या पाया कि स्टूडेंट जो है वो आ, आ, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं टेस्ट तो दे देते हैं, लेकिन उनकी जो, जो ऑब्जेक्टिव होता है, जो मैं बच्चों को हमेशा एक्सप्लेन करता हूँ, बताता हूँ, रिकमेंड करता हूँ कि टेस्ट तभी दीजिए जब आप अच्छे से अपनी रिवीजन कीजिए, ठीक है। आप जितना भी आपको कंटेंट पढ़ाया जा रहा है, आप उस कंटेंट को रिवाइज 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 करते जाएंगे, उतना अच्छा रहेगा while you are attempting the test, क्योंकि वो फिर हंड्रेड परसेंट आपका क्लैरिटी ऑफ थॉट होगा, तो आराम से आप लिख पाएंगे, आपको पता चल जाएगा कि मैंने कंटेंट पढ़ लिया, मैंने रिविजन कर लिया, मैंने बहुत अच्छे से पढ़ लिया, फिर भी कहीं ना कहीं मिस्टेक्स हो रही, फिर भी कहीं ना कहीं गैप्स रह रहे हैं मेरे आंसर राइटिंग में। उस सिचुएशन में तब you will be able to improve it. Otherwise क्या है, मैंने देखा कि बच्चे टेस्ट लिख देते हैं, राइट, टेस्ट लिख देते हैं और उस टेस्ट में इतनी सारी गलतियां होती है जो आपको करने की ज़रूरत नहीं है, आप कर, करना नहीं चाहिए आपको, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपने अगर अच्छे से रिवाइज किया होगा तो वो मिस्टेक्स आप नहीं करेंगे, लेकिन आप रिवीजन नहीं करते हो, रिवीजन नहीं करते तो टेस्ट में भी फिर गलतियां करते रहते हो और वो कंटिन्यूस होती रहती है, रिपीटेटिव होती रहती है और यही आपका फेलियर का कारण भी बनती है। इस चीज़ को ना होना, होने देने का काम जो है मेरा है कि ये चीज़ ना हो, इसीलिए मैंने क्या किया, मैंने लास्ट वीक ही आपके लिए एक नई चीज़ इंट्रोड्यूस की, वो थी हफ्ते में हम लोग चार छः दिन की classes नहीं, इतना हमने ऑलरेडी कंटेंट पढ़ा दिया है, अब ज़्यादा content rather, rather than teaching you beyond the limit, beyond horizon, हम वो चीज़ करते हैं जो आपके सबसे ज़्यादा बेनिफिट में है। और यही मेरा हमेशा से उद्देश्य रहा है कि लिमिटेड कंटेंट हो बट उसको अनलिमिटेड टाइम रिवाइज किया जाए ताकि उससे भी और कई चीज़ें, चीज़ें डराइव की जा सके, राइट। सो इसीलिए मैंने हफ्ते में दो दिन, टू डेज ये डिसाइड किया कि हम लोग दो दिन जो है आपका लाइव टेस्ट लेंगे, लाइव टेस्ट आपका लिया जाएगा, राइट। और इस टेस्ट के अंदर आप बच के नहीं जा सकते हो। जो बच्चा इस टेस्ट में आ गया उसको सिर्फ और सिर्फ इंप्रूवमेंट ही दिखेगी, गेन ही वो करेगा, ये ही सोचेगा कि यार इस जगह पे मुझे बहुत अच्छा काम करना पड़ेगा, I have to revise it.
क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्या स्टैंडर्ड है CAPF PAPER 2 का, वो आपको बार बार रियलाइज कराया जाएगा in a very positive manner, so that कि आप अपने लाइव टेस्ट में एक लाइव टेस्ट के अंदर अच्छा नहीं परफॉर्म किया तो नेक्स्ट में करो, नेक्स्ट नहीं किया तो और नेक्स्ट में करो, लेकिन आप ज़रूर उसको कंसिस्टेंटली इंप्रूव करते रहोगे। मैंने क्या किया, दो दिन अपना लाइव टेस्ट रख दिया है। अब देखो, अब पॉइंट यहाँ पे आपके लिए क्या है, जो मैं यूट्यूब वीडियो बना रहा हूँ तो ये किस तरीके से आप एक्सेस कर पाओगे, राइट। अब देखो, ऐसा है कि जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं जो ऑफिशियली एनरोल्ड हैं हमारे इस कोर्स के अंदर, वो तो स्टूडेंट जो होंगे वो जाएंगे हमारे जूम के अंदर, ठीक है। और जो भी आप लोग देख रहे हो, ये वीडियो आप सब देख रहे हो, मैं आपको भी इनवाइट करता हूं कि जितने भी स्टूडेंट आप लोग आ, आ, आप क्या कर रहे हैं, आप क्या आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, तो चलो आपका भी टेस्ट ले लिए ले लेते हैं, उसमें दिक्कत क्या है, आपको कुछ नया सीखने को ही मिलेगा। हम लोग उसी टेस्ट के दौरान डिस्कशन कर लेंगे, हम लोग उसी टेस्ट के दौरान कई चार चीज़ें नई पढ़ लेंगे, है कि नहीं। तो आप जितने भी बच्चे जो सेल्फ स्टडी भी कर रहे हैं, come to the Zoom session live, come to the Zoom session live, right, and see your progress. आपको भी मैं उसी तरीके से ट्रीट करूंगा जैसे कि ये हमारे एनरोल्ड स्टूडेंट्स हैं। बस आपके पास ये होगा कि आप आ, हम आप बोलेंगे कि सर ये तो पढ़ा ही नहीं है, ये तो पढ़ा ही नहीं है। ये इसलिए नहीं पढ़ा क्योंकि आपने ये स्टूडेंट्स पिछले काफ़ी टाइम से हमारे साथ एसोसिएटेड है, इनको हमने पढ़ाया है, आप अपने हिसाब से पढ़ रहे हो तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं ट्रीट आपको भी वैसे ही करूंगा, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इस टेस्ट के अंदर हम लोग क्या करेंगे, ये टेस्ट होगा शुरू 5:45 पे, 5:45 पे इसको शुरू किया जाएगा। आपको क्या करना है, जूम लिंक जो है, जूम लिंक, अब देखो जूम लिंक आपको बहुत अलग-अलग तरीके से मिल सकता है। जैसे ये जो वीडियो आप देख रहे हो इसके डिस्क्रिप्शन में जाओगे, कमेंट में जाओगे, जूम लिंक वहां पे दिया होगा। पहला ये तरीका इस्तेमाल कर सकते हो। दूसरा तरीका, आप मुझसे एसोसिएट होने के लिए the best way how you can associated with us with the abhipedia platform, मैं आपको नंबर दे देता हूँ, उस नंबर पे डायरेक्टली व्हाट्सएप कर दो अपना नाम एंड अपना जो पेपर टू का जो भी पेपर टू की प्रिपरेशन का एक क्वेरी वहाँ पे लिख दो, मैं उसी टाइम आपको जूम लिंक वैसे भी दे दूंगा, ठीक है। ये मैं उन स्टूडेंट्स को भी कह रहा हूँ जो हमारे एनरोल्ड स्टूडेंट्स हैं। जितने भी स्टूडेंट्स हैं आप व्हाट्सएप कर दो, मैं उधर भी आपको जूम लिंक भेज दूंगा, राइट। और ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि आ, अगर नहीं सवाल आया, अगर नहीं सवाल आपसे आपको आंसर आया तो आप आ, आ, बहुत बेइज्जती वाली चीज़ हो जाएगी। डिफेंस फोर्सेस के अंदर या तो होता है येस और या तो होता है नो। अगर आया तो येस हो जाएगी, अगर नहीं आया तो नो कर दीजिए। लेकिन उसको येस तक कैसे पहुंचाना है, this is your task to perform, ठीक है। तो यहां पे क्या है, यहां पे आपको बहुत इंश्योर करना पड़ेगा अपने आप को कि यार मैं उस पाथ में चल रहा हूँ, मेरे को कंटेंट बहुत मिल गया, मार्केट में बहुत सारी चीज़ें कंटेंट मिल जाती हैं, क्या वो कंटेंट मैं रिवाइज करके टेस्ट दे रहा हूँ कि नहीं दे रहा हूँ? That is the big task. Now this is all up to you, कैसे आप इस बिग टास्क को परफॉर्म करोगे। मैं आपको नंबर दे देता हूँ, इस नंबर पे आप कांटेक्ट कीजिए directly, you will get the Zoom link also. 545 पे ज्वाइन कर लेना, ठीक है। The number is eight eight nine four three two zero eight five zero, ठीक है। इस नंबर पे कांटेक्ट करो, you will get the Zoom link and और, और अपना जो है 545 पे अपनी तैयारी में जुट जाओ, right. So this is what I wanted to tell you. This is open for each and every student. आइए अपनी प्रिपरेशन को और स्ट्रेंथन कीजिए। आता होगा तो बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस आएगा, नहीं आएगा तो भी तो मैं आपको बूस्ट कर दूंगा ताकि आप इम्प्रूव कर दें, इम्प्रूव करें अपने पेपर टू के लिए, ठीक है। So see you at 5:45। Link is given in the description and in order to associate with the Abhipedia contact number दिया है, यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट कीजिए, जूम लिंक यहाँ से भी मिल जाएगा। Thank you and जय हिंद।